नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सुखाड़ को लेकर Hemant सरकार गंभीर, हर परिस्थिति से निपटने के दिए निर्देश। Jharkhand में एक बार फिर सूखे की स्थिति उत्पन्न हो रही है। कम बारिश होने के कारण राज्य के तेरह जिलों में रोपा तक शुरू नहीं हुई है। इसको लेकर Hemant सरकार काफ़ी गंभीर है। सोमवार 24 जुलाई 2023 को कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग द्वारा संचालित योजनाओं की समीक्षा करते हुए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य के लगभग सत्तर प्रतिशत से अधिक लोग खेती पर निर्भर हैं। पिछली बार भी हमारी चिंताएँ ग्रामीण क्षेत्र को लेकर रही है। पिछली बार के सुखाड़ के आने वाले कुप्रभाव को लेकर हमने त्वरित राहत दी थी। इस बार भी सुखाड़ जैसी स्थिति है, इसको लेकर सरकार गंभीर है। इस मुद्दे पर गंभीरता से बात हुई है। साथ ही कहा है कि किसान के लिए हम क्या बेहतर कर सकते हैं, इस पर हमने चर्चा की है। कई निर्णय भी लिए हैं। हम मौसम पर नज़र बनाए हुए हैं। वहीं विभागों को हर परिस्थिति से निपटने के लिए निर्देश भी दिए गए। बता दें, कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग द्वारा संचालित योजनाओं की उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक के दौरान मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि कृषि और पशुपालन के रास्ते ही ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत मिलेगी। जेएसएससी पीजीटी की एग्जाम डेट घोषित। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी की तरफ से पोस्ट ग्रेजुएट प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा की परीक्षा तिथि घोषित कर दी गई है। इस भर्ती परीक्षा को 18 अगस्त से लेकर 10 सितंबर 2023 तक आयोजित किया जाएगा। बता दें, प्रवेश पत्र उचित समय पर उपलब्ध कराया जाएगा। पात्र उम्मीदवार द्वारा लेखक सुविधा के लिए आवेदन J S S C dot N I C dot in के माध्यम से 3 अगस्त तक जमा किया जा सकता है। वहीं इस भर्ती अभियान के जरिए कुल इकतीस सौ बीस रिक्त पदों को भरा जाएगा। पीजीटीटीसीई आवेदन प्रक्रिया 5 अप्रैल को शुरू हुई और 4 मई को समाप्त हुई। एडमिट कार्ड जारी होने के बाद कैंडिडेट नीचे दिए गए निर्देशों के अनुसार एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। छब्बीस हजार शिक्षक नियुक्ति को लेकर हाई कोर्ट में याचिका दायर। Hemant सरकार ने कुछ दिन पहले ही छब्बीस हजार शिक्षकों की बहाली को लेकर एक विज्ञापन नियुक्ति पत्र निकाला था, जिसके खिलाफ विपक्ष ने Jharkhand हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। बता दें कि Jharkhand सरकार के छब्बीस हजार नियुक्ति वाले विज्ञापन के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका दायर की गई है, जहां अभ्यर्थियों ने ही छब्बीस हजार शिक्षकों की बहाली की नियुक्ति प्रक्रिया के लिए सरकार के विज्ञापन को भ्रामक बताते हुए नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लगाने को लेकर याचिका दायर की है। इस दायर याचिका में कहा गया है कि 2016 के बाद से Jharkhand में शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी जे टेट आयोजित नहीं हुई है। वहीं सरकार ने जो विज्ञापन निकाला उसमें नियुक्ति के लिए जे टेट पास होने की अनिवार्यता रखी गई है। विज्ञापन में सी टेट को भी मान्यता नहीं दी गई। ऐसे में अभ्यर्थियों ने याचिका में मांग की है कि या तो प्रदेश में जल्द जे टेट परीक्षा का आयोजन हो या फिर सी टेट को मान्यता देकर नियुक्ति प्रक्रिया कराई जाए।
गुमला में इंटर की पढ़ाई शुरू नहीं होने से छात्रों का हंगामा। गुमला के कार्तिक उरांव कॉलेज में इंटर की पढ़ाई अब तक चालू नहीं हुई है। इससे आक्रोशित छात्रों ने सोमवार को कॉलेज में तालाबंदी करने पहुंचे, लेकिन कॉलेज में हो रही परीक्षा को देखते हुए तालाबंदी के निर्णय को वापस लिया गया। वहीं छात्रों ने इंटर की पढ़ाई चालू करने की मांग को लेकर जमकर बवाल काटा। कॉलेज प्रशासन के कार्यालय का घेराव किया। इस दौरान आंदोलनकारी छात्रों के साथ प्रशासन की नोकझोंक भी हुई है। काफी हो हंगामा के बाद छात्र नेताओं ने गुमला डीसी व डीईओ से मामले में संज्ञान लेने की अपील की, जिससे हजारों छात्रों का भविष्य संवर सके। राज्यपाल बोले, बांग्लादेशी यहां आकर आदिवासी महिलाओं से शादी कर रहे, यह चिंता का विषय। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने Jharkhand में बढ़ रही बांग्लादेशी घुसपैठ को खतरनाक बताया है। उनकी चिंता आदिवासियों पर पड़ने वाले इसके प्रभाव तथा Jharkhand की डेमोग्राफी बदलने को लेकर भी है। राज्यपाल ने इसे बेहद खतरनाक बताते हुए कहा है कि इससे आदिवासियों की पूरी जीवन शैली बदल जाएगी। राज्यपाल ने एक समाचार एजेंसी के सवाल पर कहा है कि Jharkhand में बांग्लादेशी लोग आकर आदिवासी महिलाओं से शादी कर रहे हैं तो यह चिंताजनक है, हमें इसे लेकर बहुत सतर्क रहना होगा। राज्यपाल ने अभी कहा है कि उन्होंने इस मुद्दे को राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन तथा मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के समक्ष भी रखा है। सच्ची घटना पर बनी फिल्म गिलुआ को है नेशनल अवार्ड का इंतजार। Jharkhand में सच्ची घटना पर बनी फिल्म गिलुआ को नेशनल अवार्ड का इंतजार है। फिल्म के निदेशक राजीव सिंह इसे नेशनल अवार्ड के लिए भेजने की तैयारी कर रहे हैं। वहीं Ranchi के लोगों के लिए यह फिल्म जल्द ही पर्दे पर आने वाली है। बच्चों पर आधारित इस फिल्म को राजीव सिन्हा ने बनाया है। फिल्म में जितने भी कलाकार हैं सभी Jharkhand film and theatre academy के छात्र हैं। बता दें, फिल्म के डायरेक्टर राजीव सिंह ने कहा है कि 2019 में हमने इसकी प्लानिंग की थी और इसी वर्ष अक्टूबर नवंबर महीने में इसकी शूटिंग की। उन्होंने कहा है कि हमने इस फिल्म की शूटिंग के लिए 10 दिनों का शेड्यूल तैयार किया था, लेकिन 5 दिन के अंदर ही फिल्म की शूटिंग पूरी हो गई है। Jharkhand पुलिस सेवा के 24 पदाधिकारी बने आईपीएस, सीएम ने लगाया बैच। Jharkhand में पहली बार राज्य पुलिस सेवा के भारतीय पुलिस सेवा में एक साथ 24 पुलिस पदाधिकारियों को प्रोन्नति मिली है। सोमवार को Jharkhand मंत्रालय में 9 प्रोन्नत आईपीएस अधिकारियों को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पिन और बैज लगाकर सम्मानित किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि यह Jharkhand के लिए बहुत ही खुशी की बात है। प्रोन्नति को लेकर सीएम ने कहा, फाइल कई बार आती रही, लेकिन आखिरकार Jharkhand पुलिस सेवा के अधिकारियों को भारतीय पुलिस सेवा में प्रोन्नति मिल गई। इस अवसर पर नौ प्रोन्नत आईपीएस पदाधिकारियों को बधाई देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि आपके ऊपर जो जिम्मेदारी दी गई है उसका आप तत्परता के साथ निर्वहन करेंगे। Jharkhand में भारतीय पुलिस सेवा के पदाधिकारियों की कमी रही है, ऐसे में 24 नौ प्रोन्नत पदाधिकारियों के मिलने से कामकाज में मदद मिलेगी।
27 जुलाई को होगी भाजपा विधायक दल की बैठक। प्रदेश में भाजपा विधायक दल के नए नेता के चयन को लेकर राजनीतिक कवायद तेज हो गई है। पार्टी जिस विधायक का नाम इस पद के लिए घोषित करेगी, उसे राज्य में नेता प्रतिपक्ष का दर्जा मिलेगा। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2019 में विधानसभा चुनाव संपन्न होने के बाद से नेता प्रतिपक्ष का पद रिक्त है। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी को विधानसभा सचिवालय ने पार्टी का विधायक मानने से इनकार कर दिया। फिलहाल उनकी गिनती निर्दलीय विधायक के तौर पर होती है। उनके खिलाफ दल बदल संबंधी शिकायतों पर स्पीकर न्यायाधिकरण ने फैसला सुरक्षित रखा है। किसान पाठशाला को विद्यालय की तरह कर स्थापित Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि किसान पाठशाला को एक विद्यालय की तरह स्थापित करें, यह सेंटर ऑफ एग्रीकल्चर मूवमेंट हो सकता है। ऐसे में यहाँ किसानों के लिए नियमित रूप से प्रशिक्षण और कार्यशाला का आयोजन होना चाहिए। किसानों को यहाँ उन्नत और बहुवैकल्पिक कृषि की जानकारी दी जाए। किसानों को किसान पाठशाला में लाने की व्यवस्था सुनिश्चित करें। इतना ही नहीं, किसान को अगल बगल के गांव, प्रखंडों और जिलों का भी भ्रमण कराया जाए ताकि दूसरे किसानों द्वारा की जाने वाले कृषि कार्यों से भी अवगत हो सके। वहीं उन्होंने विभाग के अधिकारियों से कहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को केसीसी से भी आच्छादित करने के साथ केसीसी लोन उपलब्ध कराने की पहल करें। Jharkhand के इंजीनियरिंग कॉलेजों में एडमिशन शुरू। Jharkhand के इंजीनियरिंग कॉलेजों में 24 जुलाई से एडमिशन शुरू हो गया है। सभी उम्मीदवारों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम 24 से 31 जुलाई तक होगा। बता दें, joint entrance examination JEE mains 2023 rank के आधार पर राज्य इंजीनियरिंग काउंसलिंग के जरिए छात्र छात्राओं का एडमिशन लिया जा रहा है। राज्य इंजीनियरिंग कॉलेज में ए आई सी टी ई से मान्यता प्राप्त कुल इक्यावन सौ छब्बीस सीटें हैं, जिसमें RBS engineering college, BA engineering college, Maryland समेत कोल्हान के अन्य कॉलेजों के साथ ही बीआईटी सिंदरी की 680 सीटें भी शामिल हैं। Jharkhand के सतासी सौ से अधिक लोग विदेश में कर रहे काम। हिंदुस्तान ब्यूरो भारत के एक करोड़ तीस लाख लोग विदेशों में काम कर रहे हैं, जिसमें श्रमिक, पेशेवर और विभिन्न प्रकार के विशेषज्ञ शामिल हैं। ऐसे लोगों की विदेशों में रोजगार के लिए गमन जांच अपेक्षित है, जिसका रिकॉर्ड भारत का विदेश मंत्रालय रखता है। बता दें, वर्तमान समय में विदेशों में Jharkhand के सतासी सौ से अधिक लोग काम कर रहे हैं। केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री बी मुरलीधरन ने यह जानकारी सोमवार को लिखित प्रश्नोत्तर में लोकसभा में दी है। सांसद संजय सेठ ने लोकसभा में यह सवाल पूछा था कि विदेश में कार्यरत भारतीय लोगों की संख्या कितनी है, इनकी राज्यवार संख्या कितनी है और किसी घटना दुर्घटना की स्थिति में सरकार के द्वारा क्या मदद की जाती है।
श्रावणी मेले में पूजा स्थलों पर बिक रहे मिलावटी पेड़े और प्रसाद। Jharkhand में देवघर, dumka, Ranchi और खूंटी में श्रावणी मेले में मिलावटी और खराब गुणवत्ता वाले पेड़े और प्रसाद मिल रहे हैं। राज्य फूड सेफ्टी विभाग ने अपनी जांच में इसका खुलासा किया है। बता दें, सावन के महीने में बड़ी संख्या में शिव भक्त बाबा बैद्यनाथ धाम, देवघर और dumka के वासुकीनाथ के दरबार में पहुंचते हैं। बाबा के दरबार में जलाभिषेक करने पहुंचने वाले शिव भक्त प्रसाद के रूप में सबसे ज़्यादा पेड़ा की खरीदारी करते हैं, लेकिन इस पेड़ा और बाकी अन्य प्रसादों में मिलावट की जा रही है। दरअसल श्रावणी मेले के दौरान देवघर, dumka, खूंटी, Ranchi के पहाड़ी मंदिर और अन्य तीर्थ स्थलों पर बिकने वाले प्रसादों की फूड सेफ्टी विभाग की टीम ने अब जब जांच की तो पेड़ा खराब गुणवत्ता वाले मिले हैं। आदिवासी वोट बैंक को साधने में जुटी बीजेपी। जनजातीय वोट बैंक को साधने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने माटी रोटी बेटी बचाओ पदयात्रा निकालने का निर्णय लिया है। इसके तहत जनजातीय क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जनजाति मोर्चा के पदाधिकारी और कार्यकर्ता पाँच अक्टूबर से राज्य के सभी जनजाति आरक्षित विधानसभा क्षेत्रों में जाकर लोगों से केंद्र की मोदी सरकार के नौ वर्षों की उपलब्धि जहां बताने की कोशिश करेंगे, वहीं राज्य की Hemant सरकार की विफलता को भी जनता के बीच ले जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जनजाति मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष शिवशंकर उरांव ने जानकारी देते हुए कहा है कि Jharkhand के बारह जिलों में स्थित अट्ठाईस विधानसभा क्षेत्र जनजातीय आरक्षित सीट हैं। इन क्षेत्रों के लिए भारतीय जनता पार्टी ने व्यापक कार्य योजना बनाई है। संपत्ति के लिए भाई ने रची थी भाई की हत्या की साजिश। Ranchi पुलिस की सजगता से हत्या की साजिश विफल हो गई है। पुलिस ने लोडेड पिस्टल के साथ अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। तीनों अपराधी Ranchi में एक व्यवसायी की हत्या करने जा रहे थे। व्यवसायी की हत्या करने की सुपारी व्यवसायी के सगे भाई ने ही दी थी। भाई जब साथ होता है तो दूसरे भाई को हिम्मत होती है। कोई भी मुसीबत आने पर भाई दीवार की तरह खड़ा रहता है। लेकिन Ranchi में एक ऐसा मामला सामने आया है जिससे संपत्ति विवाद में दो भाइयों के बीच एक गहरी खाई बन गई। मनमुटाव और खुनस इतनी बढ़ गई कि सगे भाई ने अपने ही भाई की हत्या की साजिश रच डाली और शूटरों को भाई की हत्या करने की सुपारी भी दे डाली। बिट्टू खान हत्याकांड में शामिल तीन अपराधियों को एटीएस ने दबोचा। Jharkhand पुलिस के आतंकवाद निरोधक दस्ता ने Ranchi के कुख्यात कालू लामा गिरोह के तीन सदस्यों को सोमवार को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार अपराधियों में रोहित मुंडा उर्फ बीड़ी, अभिषेक मलिक व शुभम विश्वकर्मा शामिल हैं। एटीएस ने शुभम विश्वकर्मा को Ranchi से जबकि रोहित मुंडा व अभिषेक मलिक को बोकारो के सेक्टर आठ से गिरफ्तार किया है। इनके पास से दो मोबाइल बरामद किए हुए हैं। इन पर बरियातू के मोराबादी में गत छह जून को लव कुश शर्मा गिरोह के सदस्य बिट्टू खान उर्फ तनवीर की गैंगवार में हत्या का आरोप है।
पाकुड़ में महिला से सामूहिक दुष्कर्म। पाकुड़ थाना क्षेत्र के एक गांव के निकट फुटबॉल मैदान के पास स्थित पेड़ के नीचे आठ से दस युवकों ने मिलकर रविवार की देर रात छत्तीस वर्षीय आदिवासी महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया है। दुष्कर्म के बाद महिला बेहोश हो गई। इसके बाद सभी युवक वहां से भाग निकले। दुष्कर्म के समय पीड़िता का मोबाइल छीन लिया गया। सोमवार की अहले सुबह होश आने के बाद महिला पांडेर कोला चौक पहुंची। वहां महिला ने कुछ लोगों को घटना की जानकारी दी। इसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। ग्रामीणों की मदद से महिला को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया गया। प्राथमिक उपचार के बाद उसे सदर अस्पताल भी रेफर कर दिया गया है। Ranchi का मिनी लंदन पर्यटकों को करेगा आकर्षित। Ranchi जिले में मिनी लंदन के नाम से विख्यात मैकलुस्कीगंज पर्यटकों को फिर लुभाएगा। पहाड़ों और जंगलों से घिरे यहाँ की वादियों को और खूबसूरत बनाने के लिए Ranchi जिला प्रशासन ने तैयारी शुरू कर दी है। बता दें, एक जमाने में यहाँ 400 एंग्लो इंडियन परिवार रहते थे। इस कारण बड़ी संख्या में लोग गोरों के इस गांव को देखने आते थे, लेकिन अब यहाँ एंग्लो इंडिया परिवार नहीं है। हालांकि पर्यटक अब भी यहाँ आते हैं, लेकिन तादाद काफ़ी कम हो गई है। यहाँ अंग्रेजों की बनाई पुरानी हवेलियों आज भी हैं, जिन्हें गेस्ट हाउस के रूप में तब्दील कर दिया गया है। राज्यपाल से मिले मंत्री बन्ना गुप्ता। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने सोमवार को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से राजभवन में शिष्टाचार भेंट कर उन्हें Jharkhand में चल रही स्वास्थ्य विभाग की गतिविधियों और भविष्य की कार्य योजनाओं से अवगत कराया। मंत्री ने राज्यपाल को बताया है कि स्वास्थ्य विभाग समेत संसाधन के बावजूद इनोवेटिव आइडिया के साथ सुदूर ग्रामीण क्षेत्र के अंतिम व्यक्ति तक स्वास्थ्य सेवा का लाभ दे रहा है। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विगत दिनों समीक्षा बैठक कर निर्देश दिया है कि राज्य के मेडिकल अस्पतालों में चौबीस गुना सात चिकित्सा उपलब्ध दुरुस्त किया जाए। हम उस पर कार्य योजना बनाकर कार्य कर रहे हैं। पश्चिमी सिंहभूम में आईईडी ब्लास्ट में सीआरपीएफ के सहायक कमांडेंट घायल। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम के टोटो थाना क्षेत्र में नक्सलियों द्वारा लगाए गए आईईडी में ब्लास्ट होने से सीआरपीएफ एक सौ संतानवे के सहायक कमांडेंट चंद्र प्रताप तिवारी घायल हो गए। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने सोमवार की ही दोपहर इसकी पुष्टि की है। बता दें कि पिछले एक हफ्ते में नक्सलियों द्वारा मुठभेड़ और आईडी ब्लास्ट में सुरक्षा बल के तीन पदाधिकारी घायल हो चुके। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने कहा है कि हार्डकोर नक्सलियों के भ्रमण की सूचना पर कोल्हान के जंगल क्षेत्र में गोलकर थाना क्षेत्र में सुरक्षा बल के द्वारा अभियान चलाया जा रहा था। गढ़वा में लगे जलमीनार पाँच साल में ही तोड़ने लगा दम। गढ़वा के ग्रामीणों को शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराने के लिए गांव में लगाया गया सोलर जलमीनार अधिष्ठापन के चार से पाँच सालों में ही दम तोड़ने लगी है। जलमीनार अधिष्ठापन में घटिया सामग्री का उपयोग किए जाने की वजह से जिले में यह योजना फेल होने के कगार पर पहुंच गई। प्रत्येक सोलर जलमीनार का निर्माण तीन पॉइंट आठ चार लाख रुपए की लागत से की गई है, लेकिन इसमें से चौंसठ हज़ार रुपये की राशि पाँच साल तक जलमीनार मरम्मती के लिए भी रखी गई है। इस वजह से जिले में वर्तमान समय में एक हज़ार दस जलमीनार खराब पहुंच चुके हैं। बता दें, पंचायतों में मरम्मती की राशि का प्रावधान होने के बावजूद कई जलमीनार साल भर से खड़े पड़े हुए हैं। इनमें ज़्यादा राशि खर्च होने की वजह से उसे खराब छोड़ना मजबूरी हो गई है। धन्यवाद।